दोस्तों, अगर अपने घर की construction करवा रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कितने स्टोरी तक आप बिना कॉलम के बना सकते हो। मतलब एक स्टोरी, दो स्टोरी या तीन स्टोरी या चार स्टोरी बिना कॉलम के घर बन सकता है कि नहीं, ये वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूँ। दूसरी चीज़ मैं बात करूँगा, अगर आपने एक स्टोरी बना दी है, उसमें कॉलम प्रोवाइड नहीं किया है, क्या हम दूसरी स्टोरी बना सकते हैं, वो रिस्क रहेगा नहीं बिना कॉलम के, और क्या चीज़ें कर सकते हैं, कौन सा बीम ऐसा होता है जो बिना कॉलम के आप दोगे आप दूसरी स्टोरी बना सकते हो अगर आपने नीचे बीम कॉलम नहीं दिया है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, थोड़ी लंबी रहेगी। पहले मैं बता दूंगा आपको कि कितने स्टोरी तक आप बिना कॉलम के घर बना सकते हो, फिर दूसरे पार्ट जो होगा, दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊंगा आपने नीचे बीम भी नहीं दिया है, कॉलम भी नहीं दिया है, क्या ऊपर हम दूसरी स्टोरी बना सकते हैं। तो कंप्लीट वीडियो देखना, उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। पहले तो मैं सबसे पहले क्लियर कर दूं, जो सामने आप घर देख रहे हो बनता हुआ, ये दो स्टोरी का है, बिना कॉलम के है, इसमें कोई कॉलम नहीं दिया गया है। और अभी मैं इसका आंसर आपको बताता हूं कि आप दो, एक, दो या तीन, एक से दो स्टोरी आप बना सकते हो बिना कॉलम के, कोई दिक्कत नहीं है। तीन मेरे ख्याल में नहीं बनाना चाहिए। और अगर दो स्टोरी आपको बनाना भी है, मतलब कॉलम के बिना कॉलम के, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी होती है। जब आप घर बनाओगे तो उसमें क्या-क्या आपको लेके चलना है कि आपका घर वो सेफ रहे, क्योंकि बिना कॉलम के मैं ऐसे भी सुजेस्ट नहीं करूँगा घर बनाना, लेकिन आ, कुछ जगह पे आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक तो वहाँ जहाँ ज़्यादा अर्थक्वेक वगैरह नहीं आते हैं, ठीक है, एक ये चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि अगर बिना कॉलम के आप घर बनाओगे वो आपका थोड़ा पैसे भी बचेंगे, थोड़ी मनी सेव होगी उस घर में। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं, अगर हमें बिना कॉलम के घर बनाना है तो उसमें क्या-क्या चीज़ें देखनी है। एक तो मैंने पहले आपको क्लियर कर दिया कि दो मंजिल से ज़्यादा आपको नहीं बनाना है, क्योंकि ये सेफ़ नहीं है अभी के इन्वायरमेंट के हिसाब से। पहले बनते थे, पहले तो पाँच पाँच छः छः बिल्डिंग भी बनी हुई हैं, काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ पुरानी है जो बिना कॉलम के बनी हुई हैं, लेकिन अभी ये सेफ़ नहीं है, एटमॉस्फेयर इन्वायरमेंट की वजह से अभी सेफ़ नहीं है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि अगर हम बिना कॉलम के घर बना रहे भी हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ें देखनी है आपको। सबसे पहले हम स्टार्ट ही फाउंडेशन से करते हैं, क्योंकि कोई भी घर बनेगा तो नीचे से ही स्टार्ट होगा। तो फाउंडेशन में क्या चीज़ आपको ध्यान देनी है जब आप घर बनाओ। पहली चीज़ जो सॉइल होगी वहाँ की वो चेक करनी है, वो कहीं जोन सिक्स की तो नहीं है, मतलब इसमें भी जोन होते हैं। अभी जो टेक्निकल नहीं है उनको मैं समझाता हूँ अलग से, पहले जो टेक्निकल पर्सन है उनको देख लो। Zone six, zone five, zone four, zone three. Six आ गया हमारा जोन, जो मतलब कहीं क्या होगा, कई प्लॉट में क्या करते हैं, मिट्टी डाली होती है बाद में लाके, ठीक है, वो मिट्टी में नहीं बनाना है। जोन फाइव हो गया कि थोड़ी मिट्टी है जिसमें पत्थर कुछ नहीं है तो उसमें भी नहीं बनाना है। जोन फोर या जोन थ्री की मिट्टी होगी जहाँ मतलब आपको पत्थर दिखेगा, मतलब 100, 200, 300 एम एम का पत्थर, जिस साइज़ का पत्थर वहाँ होता है, तो उसमें आपकी फाउंडेशन होनी चाहिए जोन फोर में, ध्यान देना, ठीक है। जोन फोर में ये पहली कंडीशन है जो हम बिना कॉलम के घर के लिए। दूसरी कंडीशन क्या है, आपको वहाँ फाउंडेशन वाइड देनी है। क्या किया जाता है, आपने देखा होगा पुरानी पिक्स भी, अगर टेक्निकल पर्सन है आपकी बुक जो बी सी एम डी की बुक है, वहाँ बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन जो बनाए गए हैं जैसे मतलब उसमें क्या किया दिखाया होगा कि लेयर वाइज लेयर ब्रिक की फाउंडेशन की जाती है, मतलब पहले लंबी, थोड़ी लंबी होती है, उसे छोटी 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 ऐसे मतलब पैरामीटर ऐसा बनाया होता है। तो ऐसी फाउंडेशन का वहाँ प्रयोग होना चाहिए कि मतलब ब्रिक वर्क नीचे होना चाहिए, वाइड फाउंडेशन होनी चाहिए फ्लैट टाइप, कि वो अर्थक्वेक बाई चांस बाद में आए भी तो हॉरिजॉन्टल फोर्स को वो काउंटर कर सके, एकदम से गिर नहीं जाए। तो ये चीज़ भी आपको देखनी है, ठीक है, फाउंडेशन के दौरान। नेक्स्ट चीज़ जो देखनी है आपको, प्लिंथ बीम प्रोवाइड करना है, मतलब पूरे घर में वहाँ प्लिंथ बीम होना ही होना चाहिए कि थोड़ी उसको प्रोटेक्शन मिले कि बाई चांस फ्यूचर में कभी सेटलमेंट हो तो वो दीवारों में क्रैक नहीं पड़े उसमें, ठीक है। अगर कॉलम, जहाँ कॉलम प्रोवाइड किए होते हैं वहाँ क्रैक पड़ने के चांसेस कम होते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो सेटलमेंट होगी वो काउंटर कर लेते हैं बीम की, अपनी जो स्लैब होती है उसको नहीं थोड़ा बैठने देते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है, तो अगर नीचे सेटलमेंट हुई, थोड़ी नीचे जगह बैठी, तो वो क्रैक दिखाएगी बड़ी और घर गिरने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। नेक्स्ट चीज़ जो आपको देखनी है, जब भी आप ब्रिक वर्क करो, आपने जो टेक्निकल पर्सन है उनको पता होगा इंग्लिश बॉन्ड क्या होती है। जैसे अभी ऐसे टेक्निकल की बात नहीं करूं मैं, मोस्टली अभी तो सबको जो मिस्त्री वगैरह हैं उनको खुद सबको पता है इंग्लिश बॉन्ड क्या होती है, वो ही आपको प्रेफर करनी है। क्या होती है, मतलब अल्टरनेट ब्रिक लगानी है, मतलब एक आपने हॉरिजॉन्टल लगाई, दूसरी उसके ऊपर ऐसे हॉरिजॉन्टल लगानी है, मतलब इंग्लिश ब्रिक बनानी है। और दूसरी जब भी ब्रिक खरीदोगे इस स्ट्रक्चर के लिए उसमें फ्रॉग अच्छा होना चाहिए। मतलब फ्रॉग क्या होता है, आपने देखा होगा जो ब्रिक होती है उसमें जहाँ नाम लिखा होता है वहाँ खड्डा जैसे होता है 100 एम एम बाई चार एम एम, चालीस एम एम बाई बीस एम एम, ये खड्डा प्रॉपर वे से होना चाहिए कि एंकरेज मिले दीवार को, कि हॉरिजॉन्टल फोर्स को वो काउंटर कर सके, ठीक है। एक ये हो गया। नेक्स्ट चीज़ जो देखनी है आपको, टाई बीम और स्लैब बीम आपको प्रोवाइड करने ही करने, ध्यान देना। क्या टाई बीम और स्लैब बीम, मतलब आप बिना कॉलम के घर बना सकते हो लेकिन बिना बीम के इस समय सेफ नहीं है। कॉलम मत दो, दो, दो स्टोरी तक, लेकिन आपको बीम देना ही देना है। कौन सा बीम? टाई बीम भी देना है, जो मतलब प्लिंथ बीम हो गया, कोई दो मीटर तक आपने दीवार उठाई, फिर आपको टाई बीम दे देना है, फिर ऊपर स्लैब बीम उसको दे देना है। एक मैं इसकी एक छोटी सी वीडियो दिखाता हूँ आपके, जैसे कि एक स्टोरी बन चुकी है उसके ऊपर हम नेक्स्ट स्टोरी उठा रहे हैं बिना कॉलम के ही, उसमें क्या चीज़ हम देते हैं मैं दिखाता हूँ आपको, रुको।
देखो सामने आप देख रहे हो क्या है, ये एक जो नीचे वाला स्टोरी है, मतलब ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है, उसके ऊपर इसको एक्सटेंशन करना है। तो इसमें हमने इस घर में कोई कॉलम नहीं है, तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, जैसे सामने आप देख रहे हो जो आपका प्लान है, आप जिस हिसाब से सेकंड स्टोरी बनाना चाहते हो उसकी मार्किंग कर लो, मतलब जहाँ जहाँ आपको दीवार आनी चाहती है। और मैं पीछे एक पॉइंट छूट गया बोलना कि नीचे की दीवारें अगर ग्राउंड फ्लोर आपका बनना है, दो मतलब स्टोरी बनानी है, नीचे की दीवारें जो आप दोगे वो आठ इंच से कम नहीं होनी चाहिए। छोटी मोटी पार्टीशन है अंदर में, वो दे सकते हो आप चार इंच की, लेकिन 230 mm से छोटी दीवार नीचे नहीं होनी चाहिए अगर आप बना रहे हो load bearing structure without column. मतलब दोनों स्टोरी में, नीचे वाली स्टोरी में 230 से कम नहीं होनी चाहिए, ऊपर में आप बाहर वाली जो बाउंड पैरामीटर में रहेगी वो 230 की रहेगी, अंदर वाली पार्टीशन आप दे सकते हो। ठीक है, जैसे मैं बता रहा था कि जो भी आपका नेक्स्ट स्टोरी का प्लान होगा उसको पहले आपको ब्लू प्रिंट बना देना है। जैसे चौक से यहाँ मारा हुआ है, ये मार दिया, उसके बाद इस पर क्या किया जाता है, इस पर बनते हैं मतलब बीम, मतलब जिनको हम इन्वर्टेड इन्वर्टेड बीम बोल लो, इन्वर्टेड बीम डालने हैं। देखो सामने हम डाल रहे हैं, उसी पे हमारी ऊपर वाली वॉल रेस्ट करेगी। ये हमेशा ध्यान देना जब भी आप बिना कॉलम के घर बनाओगे, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक ये रेसिस्टेंट देगी अर्थक्वेक को कि आपका घर थोड़ा मतलब जो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस होंगी उनसे बची रहेंगी। तो ये आपको बीम प्रोवाइड करनी ही करनी है घर बनाने के।
अभी हम बात करते हैं कि नीचे हमने कॉलम भी नहीं दिया है और बीम भी नहीं दिया है, क्या दूसरी स्टोरी आपको कैसे बनानी है वो चीज़ हमेशा आप ध्यान रखना। हैच बीम के बारे में मैं बताऊंगा।
सामने आप देख रहे हो जो ये सामने बीम आपको देख रहे हैं, मतलब एक स्टील बांधा हुआ है बीम के आकार में, ये हमारे होते हैं हैच बीम या फ्लैट बीम बोल लो इनको। इनकी कोई लटक नहीं होती है। एक इनको आप नाम दे दोगे कंसील्ड बीम भी बोल सकते हैं, लेकिन कंसील्ड बीम एक अलग चीज़ आ गई, ये आ गए हमारे हैच बीम और या फ्लैट बीम। इसको हम प्रोवाइड इसलिए करते हैं, क्या होता है जब हमारे पुराने घर थे जो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर थे, जिनमें ना कोई कॉलम दिए थे ना बीम दिए थे, सिंपल फ्लैट स्लैब दी हुई थी जैसे आप सामने देख रहे हो। उसमें क्या करते हैं, हमें नेक्स्ट स्टोरी बनानी है, अगली मंजिल उसमें तैयार करनी है, लेकिन उसमें ना तो नीचे कॉलम है ना तो बीम है, और आप चाहते हो कि ना हमें अभी कॉलम भी प्रोवाइड नहीं करने, क्योंकि दो स्टोरी तक आप लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो, सिर्फ मतलब दीवारों पे अपना घर बना सकते हो। लेकिन उसमें भी आपको ध्यान देना है, उसमें आपको देने पड़ेंगे हैच बीम बोल रहे हो या फ्लैट बीम। देखो जो नीचे वाली दीवारें होंगे उसके ऊपर तो हमारा जो प्लान बनेगा या नक्शा बनेगा घर का वो सेम तो नहीं बनेगा, लेकिन उसको लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नीचे तो कुछ होना चाहिए। फ्लैट स्लैब है नहीं ना कॉलम है नीचे, तो उस पर कैसे हम ऊपर घर बना सकते हैं। ठीक है, वो एक क्वेश्चन है, मेरे को काफ़ी टाइम पूछा भी गया है, और ये एक अच्छा आइडिया है, एक अच्छा तरीका है जिससे लोड भी डिस्ट्रीब्यूट होता है हैच बीम प्रोवाइड करके। क्या करना है, जो आपका प्लान हो, जैसा प्लान है उस हिसाब से मार्किंग कर लो पहले। सामने आप देख रहे हो जैसे हम मार्किंग कर रहे हैं कि हमारे यहाँ यहाँ हमारा दीवार आएगी। हैच बीम वहीं दिया जाता है जहाँ जहाँ दीवार आनी हो, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने स्लैब डाली होगी उसमें स्टील होगा और नीचे दीवारें हैं ही हैं, नौ इंच की हैं, पाँच इंच की हैं, लेकिन दीवारें हैं, तो आपको वहाँ हैच बीम प्रोवाइड करना है जहाँ आपकी दीवार होगी। और हैच बीम की हाइट कितनी रहेगी, डेप्थ कितनी रहेगी उसकी, ज़्यादा कुछ ज़्यादा डेप्थ नहीं रहेगी उसकी, पाँच इंच से छः इंच उसकी डेप्थ रहती है। और उसकी विड्थ कितनी होती है, नौ इंच। जितने की आपकी दीवार होगी उतने का ही आपको हैच बीम उसमें प्रोवाइड करना है। करना एक तरीका ये है, पूरे मतलब जहाँ जहाँ आपका आएगा, मतलब जहाँ जहाँ दीवार आने वाली है, जैसे एक मार्किंग हो रही है, वहाँ वहाँ आपको हैच बीम पहले ड्रॉ कर लेना है। एक बार मार्किंग कर ली, उसका लेआउट कर लिया, उसके बाद जैसे मैंने बताया था पैसे कैसे बचाओगे इसमें, देखो क्या करो, जो ब्रिक वहाँ अवेलेबल होंगी, क्योंकि शटरिंग करने से कॉस्टली हो सकता है, ब्रिक लगा देनी है साइड साइड पे, जैसे जैसे आपका आएगा, ठीक है। जब ये हो जाए उसके बाद क्या करना है, थोड़ी हाकिंग कर लिया, मतलब थोड़ा जो सरफेस है उसको रफ मान लो, जैसे मैंने देख रहे हो आप सामने निशान मारे हुए हैं, ये क्या है, बॉन्ड के लिए। उसके बाद उसमें स्टील प्रोवाइड कर देना है। और इसमें जो आपको स्टील प्रोवाइड करना है, बारह एम एम का स्टील प्रोवाइड करो, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बॉटम में दो नग दे दो बारह के, टॉप में दो नग बारह का दे दो, और जो रिंग या स्टीरअप है उसका स्पेसिंग रखो कम से कम, मतलब छः इंच से ज़्यादा उसका स्पेसिंग मत रखो। ये हो गया एक बार। और ये ध्यान रखना, ये हमेशा कंटिन्यूस होने चाहिए, मतलब तोड़ तोड़ के मत करना। जहाँ अगर ज़रूरत नहीं है, आ रहा है, कंटिन्यूस कर दो, लेकिन तोड़ तोड़ के उसको नहीं करना होता है। जब एक बार ये हो गया, मतलब आपने स्टील वगैरह बांध दिया, उसके बाद इसमें थोड़ा नीरू से नीचे कर लो, उसके बाद आपको इसको कंक्रीट कर देना है। और जो कंक्रीट इसको यूज़ करना है वो मिनिमम एम थर्टी ग्रेड का कंक्रीट इसमें यूज़ करना ही करना है। मतलब आपके एक एम क्यूब के माल में आठ बोरी सीमेंट होना ही होना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ी स्ट्रेंथ नीड है, क्योंकि सब लोड जो भी दीवारें इसके ऊपर बनेंगी सब इस पे आने वाली हैं। और सात दिन इसको क्यूरिंग करना है लगातार, आपको पानी इसमें आपको मारते रहना है कि एक बार स्ट्रेंथ पकड़े, और सात दिन के बाद ही इसके ऊपर आपको ब्रिक वर्क स्टार्ट करना है। ध्यान रखना, मतलब जैसे आपका पहले दिन खत्म हो, दूसरे दिन इस पे ब्रिक वर्क नहीं करना है। ये था प्रोसेस हैच बीम को प्रोवाइड करने का। हमेशा ध्यान देना, कभी भी बिना हैच बीम के ऊपर की स्टोरी नहीं बनाना। अगर कॉलम वगैरह है, बीम दिया है, फिर आप जो करना है जैसे प्रोसेस रहता है वैसे करते हैं। उसके बाद ऐसे दीवारें आएंगी, और जो हैच बीम की छः इंच होगा उसमें कैंकरा वैंकरा डाल के उसको प्रॉपर Flooring उसमें कर दी जाती है। गाइस अगर वीडियो पसंद आई होगी जरूर लाइक करना, और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस देते रहूँगा। कुछ आपकी डिमांड है तो आप कमेंट करो, वैसी वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लाऊंगा। Thank you guys.